Hello friends, welcome back to geology aspirant YouTube channel. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं Fold के ऊपर। So before going to the fold, चलिए सबसे पहले उसको डिफाइन करते हैं, उसका डेफिनेशन देखते हैं। अगर Fold को आपको डिफाइन करना है तो यू नीड टू मतलब कुछ आपको टर्म यूज करना पड़ेगा, ठीक है। क्या वो उसको बोल सकते हो, मे बी एक कर्व स्ट्रक्चर हो या फिर zig-zag स्ट्रक्चर हो, बट वो स्ट्रक्चर कहाँ दिखेगा, रॉक के बेड में। अगर रॉक का बेड में कर्व या फिर zig-zag स्ट्रक्चर मिल आपको देखने को मिला ड्यू टू सेकेंडरी प्रोसेस, ना कि प्राइमरी। अब प्राइमरी प्रोसेस क्या है, ड्यूरिंग द जेनेटिक, ठीक है, जब वो रॉक बन रहा है उस टाइम में अगर कुछ वेसिकल्स वगैरह या फिर फ्रैक्चर वगैरह दिख रहे हैं तो उसको हम Fold नहीं बोल सकते, ठीक है। ये ये चीज़ हमने इससे पहले भी देखा था, जब हम इंट्रोडक्शन पार्ट पे हमने देखा था मतलब structural geology का। तो structural geology पे हम स्पेशली डील करते हैं सेकेंडरी प्रोसेस पे। अब प्राइमरी प्रोसेस क्या है वो हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था इंट्रोडक्शन पार्ट पे ऑफ structural geology. तो कोई भी रॉक में अगर आपको कर्व या फिर zig-zag स्ट्रक्चर देखने को मिला due to the secondary process, ठीक है, देन आप उसको बोल सकते हो दैट इज़ योर fold, ठीक है। अब अब यहाँ पर कुछ लोग बोलेंगे समटाइम्स मतलब विदाउट सेकेंडरी प्रोसेस भी आपको Fold देखने को मिलता है, तो वो एक अलग कंडीशन है। वहाँ पर सॉल्ट डोम मतलब सॉल्ट का डोम या फिर डायपिर वगैरह रहता है, वो भी हम आगे क्लासिफिकेशन के अंदर देखने वाले हैं, सो डोंट वरी। बट यहाँ पर अगर आपको डिफाइन करना है Fold को सिस्टमेटिक वे में, तो you have to write that any मतलब कर्व और zigzag structure shown by the rock bed that is your fold. In other words wavy undulations in the rock beds are called fold. तो इसको wavy undulation के तौर पे भी आप बोल सकते हो कि wavy टाइप का दिखता है ड्यू टू द मतलब फोर्स में भी वो मतलब समटाइम्स कंप्रेशनल फोर्स लगते हैं रॉक के बेड में और वो फोल्डिंग दिखाता है। लाइक सपोज ये एक रॉक का बेड है, अब इसके ऊपर अगर इस तरीके से Fold मतलब फोर्स लगेगा, ये एक मैकेनिज्म है। अब आगे चल के different different type of mechanism है आपके पास, ठीक है, बकलिंग है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप का मैकेनिज्म है, वो आगे हम देखेंगे। तो मैकेनिज्म के ऊपर नहीं जाते हैं डायरेक्टली, आज हम Fold के ऊपर ही फोकस करेंगे। सपोज एक बेड है, आपको सिंपल एक मतलब आइडिया देने को मैं ट्राई करता हूँ। तो इसके ऊपर से अगर इस तरीके से फोर्स लगता है, ठीक है, बट इतना ज़्यादा भी फोर्स नहीं लगेगा कि ये टूट जाए, बस थोड़ा सा फोर्स लगेगा तो इसके अंदर सिर्फ एक स्मॉल अमाउंट में या फिर आप बोल सकते हो इसके अंदर एक डिफॉर्मेशन आए जो कि आपको आंखों से दिख रहा है। दैट मीन्स यही रॉक बेड इस तरीके से अंडुलेशन दिखाएगा due to the compressional force, right. तो इसी अंडुलेशन को, इसी zig-zag स्ट्रक्चर को, ठीक है, इसी कर्व स्ट्रक्चर को हम क्या बोल रहे हैं, Fold. तो आई होप आपको क्लियर आइडिया आ गया होगा Fold क्या है। दे कंसिस्ट ऑफ arches, और यहाँ पर आपको आर्क दिखता है एंड ट्रो। देखिए ऑब्वियसली यहाँ पर this is your arch part and ये ट्रो का पार्ट है, तो इसीलिए हम बोल रहे हैं they consist of arch and trough in alternative manner. और अल्टरनेटिव मैनर में ये दिखेगा, फिर इस तरीके से ही चलता रहेगा। अगर बहुत लंबा बेड है या फिर यू अगर आप देखते हो ट्रेन ऑफ फॉल्स वगैरह देखते हो, आगे हम देखेंगे जब हम types of fold अच्छे से डिफाइन करने लगेंगे अपकमिंग डेज में, तो हर एक चीज़ वहाँ पर आएगा, ठीक है। तो इन एन एवरेज हम बोल सकते हैं Fold में consist of arch and trough alternative manner, ठीक है।
Folds are best display by the sedimentary rock. और ये चीज़ आपको याद रखना है कि मोस्ट ऑफ द टाइम या फिर अच्छे से अगर Fold किसी रॉक में दिखता है तो दैट इज़ sedimentary रॉक, ना कि इग्नियस रॉक, ना कि metamorphic rock. Most of the time मतलब मेजोरिटली sedimentary रॉक में ही आपको अच्छे से Fold दिखता है बनते हुए, ठीक है। द साइज ऑफ, अब Fold का साइज क्या रहने वाला है, तो साइज इसका बहुत ज़्यादा वेरिएशन दिखाता है, ठीक है। साइज को हम परफेक्ट मतलब एक साइज में उसको बोल नहीं सकते क्योंकि साइज में बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने को मिलता है। Width of the some folds, तो कुछ Fold का विड्थ क्या रहता है, आर मेजर्ड इन kilometres. ये देखिए कुछ Fold का विड्थ को हम kilometres में मेजर करते हैं, वाइल अदर्स इन मीटर और सेंटीमीटर तक हम उसको मेजर कर लेते हैं, ठीक है। तो दैट्स द रीज़न कि हम उसका साइज को मतलब एक मैनर में उसको डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन दिखाता है, वेरीज ग्रेटली, ठीक है। कभी कभी आप उसको kilometre में भी मेजर करोगे, कभी मीटर में, कभी सेंटीमीटर में। तो आई होप आपको एक Fold के ऊपर आइडिया आ गया होगा। Fold is nothing but wavy और undulation और you can say zigzag structure shown by the sedimentary rock, ठीक है। And it consist of arches and trough in alternative manner, means एक रॉक मतलब रॉक बेड है एक, अब इसके ऊपर अगर आप फोर्स डालते हो ऑब्वियसली ये क्या करेगा, बेंड हो जाएगा ना। तो इसी बेंडिंग को ही हम क्या बोल रहे हैं, Fold. अब यही आपको आर्चेस दे रहा है, यही ट्रो दे रहा है, यही zig-zag स्ट्रक्चर भी आप इसको बोल सकते हो, यही को undulation बोल सकते हो, ठीक है। इसी को ही कर्व स्ट्रक्चर भी आप बोलते हो। और इसका साइज बहुत ज़्यादा वेरिएशन दिखाता है। साइज को हम मतलब एक पर्टिकुलर रेस्ट्रिक्टेड जोन में साइज को, साइज को इसका रख नहीं सकते कि ऑल मतलब आप ऐसा बोल नहीं सकते कि ऑलवेज आपको Fold दिखेगा सेंटीमीटर में, या फिर always you get a fold in metres और always you get a fold in kilometre, ऐसा आप बोल नहीं सकते क्योंकि you have different different type of fold, different different जब आप फील्ड करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है, साइज में लार्ज वेरिएशन देखने को मिलता है। दैट्स द रीज़न कि Fold को एक साइज के अंदर हम उसको रख नहीं सकते, Fold का साइज जो है बहुत ज़्यादा वेरिएशन दिखाता है। तो Fold अगर आप समझ गए हो तो थोड़ा सा ट्राई करते हैं कि अपकमिंग डेज में हम कौन-कौन सा टॉपिक ऐसा कवर करने वाले हैं Fold के रिलेटेड, उसको थोड़ा सा कवर कर लेते हैं, देन आज रुक जाएंगे। देन फिर अपकमिंग डेज में वन बाय वन हम हर एक चीज़ को कवर करने को ट्राई करेंगे रिगार्डिंग योर Fold. तो इसके बाद हम देखेंगे एलिमेंट्स ऑफ Fold और you can say fold morphology या फिर fold geometry, जो भी बोलिए। तो एलिमेंट्स ऑफ Fold देखने वाले हैं, वहाँ पर हम डिफरेंट डिफरेंट उसका पार्ट का किस पार्ट को क्या बोलते हैं वो देखेंगे, ठीक है। लाइक आपका बॉडी है, आपका बॉडी में एक हैंड मतलब हैंड है, लेग है, ठीक है, फेस है, नोज़ है, इस तरीके का डिफरेंट डिफरेंट पार्ट है, ईयर है। तो सिमिलरली Fold में भी डिफरेंट डिफरेंट पार्ट है उसका, तो उस पार्ट को डिफाइन करते हैं जिस उसी टॉपिक को हम बोल रहे हैं एलिमेंट्स ऑफ Fold. उसी पार्ट को डिफाइन कर, करते हुए जो टॉपिक हम उसके मतलब कॉमनली एक टॉपिक बोलते हैं that is your fold morphology, elements of fold या फिर ज्योमेट्री ऑफ Fold, जो भी मतलब आप बोल सकते हो। देन उसके बाद हम देखेंगे ज्योमेट्रिक क्लासिफिकेशन, मीन्स Fold को आप क्लासीफाई कर रहे हो तो ज्योमेट्रिक के बेसिस पे क्लासीफाई तो कर रहे हो, लेकिन किस किस बेसिस पे क्लासीफाई कर रहे हो वो भी देखेंगे। लाइक Based on sense of curvature ये देखेंगे, based on the direction of younging relatively relative to sense of fold closure, ठीक है। Fold किधर क्लोज हो रहा है उसके अलोंग फिर हम एज देखते हैं किधर मतलब एज यंगर है और ओक बेड किधर ओल्डर है, वो चीज़ हम देखेंगे अपकमिंग डेज में। Then based on the attitude of the axial plane, again based on the nature of the hinge line. अब हिंज लाइन क्या है यहाँ पर कन्फ्यूजन होगा, डोंट वरी, जब हम Fold का मॉर्फोलॉजी देखेंगे हर एक चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा। Then based on the shape of hinge, hinge का शेप के बेसिस पे भी हम क्लासीफाई करेंगे, नंबर ऑफ हिंज, ठीक है। Then based on the interlimb angle, interlimb angle के बेसिस पे हम क्लासीफाई करेंगे, और you can say tightness of fold, interlimb angle को ही टाइटनेस ऑफ Fold भी बोला जाता है। तो ये सब कुछ क्राइटेरिया है जिसके बेसिस पे हम इन जियोमेट्रिक क्लासिफिकेशन Fold को क्लासीफाई करने को ट्राई करेंगे। Then another is your Ramsay classification, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है आगे चल के एंट्रेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। रामसे क्लासिफिकेशन देखेंगे regarding your fold. Then you have miscellaneous types of fold. कुछ Fold ऐसे है कि उसका मतलब पर्टिकुलर क्लासिफिकेशन नहीं है, लेकिन हाँ वो भी एक एक टाइप के Fold है, वो चीज़ हम देखेंगे। Then you have genetic classification. In genetic classification you have flexure fold, flow fold, shear fold and fold due to vertical motion. ये कुछ जेनेटिक क्लासिफिकेशन है जिसके अंदर इस बेसिस पे हम फिर क्लासीफाई करेंगे मतलब Fold को, या फिर जेनेटिक क्लासिफिकेशन में basically you have four type of fold, वो भी हम आगे देखेंगे। देन आफ्टर दैट हम देखेंगे मैकेनिज्म ऑफ फोल्डिंग। तो फोल्डिंग का मैकेनिज्म क्या है वो देखेंगे। Fold on the basis of origin, तो Fold को फिर से अगेन हम क्लासीफाई करेंगे on the basis of origin, ठीक है। इसको मैं बोल रहा था कि हमेशा से सेकेंडरी टाइप में आपको Fold ऐसा देखने को नहीं मिलेगा, sometimes you get due to some other reasons fold, ठीक है। तो वो चीज़ हम देखेंगे specially in this topic. Then fold को रिकॉग्नाइज कैसे करना है, ठीक है। Recognition of fold in the field, आपने मतलब पेन पेपर में या फिर थ्योरेटिकली तो आपने पढ़ लिया बुक से या फिर अपने क्लासेस में जो भी आपने पढ़ लिया, लेकिन फील्ड पे जब आप जाते हो इसको रिकॉग्नाइज कैसे करना है ये तो सबसे ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो उसको कैसे रिकॉग्नाइज करना है वो हम सीखेंगे। देन इफेक्ट ऑन आउटक्रॉप, तो आउटक्रॉप जहाँ पर भी आपको मिलता है Fold का, तो वहाँ पर किस तरीके से वो लिथोलॉजी में या फिर जो भी टोपोग्राफी है उस पर इफेक्ट कैसे डालता है वो हम देखेंगे, ठीक है। तो ये था all about your introduction part of fold. कुछ भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको लगे, जैसे हमने देखा टॉपिक्स की कौन कौन सा टॉपिक हम अपकमिंग डेज में कवर करेंगे, ऐसा कोई टॉपिक अगर रह गया जिसको कवर करना चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बोलिए, उसको भी हम अपकमिंग डेज में ऐड कर लेंगे, ठीक है। And thank you for watching. और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो मेक श्योर कि आप भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जब भी अपकमिंग डेज में कोई भी जियोलॉजी रिलेटेड आपके लिए कंटेंट आए आप सबसे पहले उसे देख सकें।